वीडियो हम बात करेंगे hook token, hook protocol coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जा सके, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits रहेंगे। तो जो इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर डी एम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Currently coin one point four five पर ट्रेड कर रहा है और प्रीवियस जो वीडियो हमने शेयर किया था उनमें हमने आपको बताया था कि जब तक ये कॉइन आपको one point five U S D से नीचे देखने को नहीं मिलता है तब तक आपको इस कॉइन में एंट्री नहीं लेनी है। और अभी करंटली अगर देखें तो इसने वन पॉइंट थ्री सेवन वाला लो बनाया, दो बार उस एरिया को ट्राई कर चुका है और वन पॉइंट फोर से लेके वन पॉइंट फाइव वाले लेवल पर स्टेबल है, यहाँ पर स्टेबिलिटी मेंटेन की। ये फोर आवर का चार्ट है, तो यहाँ पर अगर देखें तो प्रीवियसली वन पॉइंट फाइव वाले एरिया पर स्टेबिलिटी थी, वहाँ से थोड़ा सा मूवमेंट था, फिर एक डंप देखने को मिले जिसमें वन पॉइंट थ्री फाइव वाले लेवल को इसने ट्राई किया था और वहाँ पर ये सस्टेन कर रहा है, वहाँ पर स्टेबिलिटी हमें देखने को मिल रही है। प्रीवियसली अगर बात करें इस कॉइन की तो टेन सेंट पर लिस्टिंग हुई थी, फाइव यू एस डी टी वाले एरिया इसने ट्राई किया तो वहाँ से करेक्शन देखने को मिल रहा है। बिनांस लॉन्च पोर्ट के अंदर ये लॉन्च पैड के अंदर ये कॉइन लिस्ट हुआ था और आपको पता है कि इस टाइप का जब मूवमेंट होता है उसके बाद करेक्शन देखने को मिलता है। और हम यहाँ पर आपको ये कह रहे हैं कि इससे भी नीचे वाले लेवल्स पर एक कॉइन जाने वाला है, तो अगर आप लॉन्ग टर्म में इस कॉइन में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं तो अभी आपको बाई नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। वन पॉइंट टू या वन पॉइंट टू से नीचे बाई करना लॉन्ग टर्म में। अभी जो करेंटली जो बाई करेंगे वो सिर्फ शॉर्ट टर्म में और ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव वाले जो जिनको fifteen to twenty percent thirty percent तक का क्विक प्रॉफिट चाहिए, तो यहाँ से थोड़ा सा मूवमेंट आपको एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है जिसमें price one point eight one point seven five को इजीली ट्राई कर लेंगे और फिर वहाँ से वापस करेक्शन आपको, ये मैं बात कर रहा हूँ वन मंथ टू मंथ वाली बात कर रहा हूँ कि वहाँ तक आपको प्राइस जो है one point two two U S D तक देखने को मिल जाएगी अगर मार्केट की कंडीशन नॉर्मल रहती है तो। अगर कुछ चीज़ें बिगड़ती है बाई चांस, अगर बी टी सी नया लो बनाता है, इस टाइप की चीज़ें होती है तो वो अलग सिचुएशन है। ये दोनों चीज़ें जो है आपको देखकर चलनी है। अब बात कर लेते हैं एंट्री की, आपको एंट्री कहाँ पर लेनी है। देखिए ये फोर आवर का चार्ट ओपन है और one point four U S D वाला एरिया जो है यहाँ पर एक अच्छी स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। सपोर्ट एरिया की अगर बात करें तो वन पॉइंट थ्री फाइव से लेकर वन पॉइंट फोर एक अच्छा सपोर्ट एरिया इसको, इससे पहले वन पॉइंट सिक्स के राउंड में एक अच्छा सपोर्ट एरिया था जिसको भी इसने होल्ड किया था, डेली के अंदर भी होल्ड किया था, फिर वहां से करेक्शन हमें देखने को मिल रहा है। ये वाला एरिया जो है ये इसने होल्ड किया था, दो तीन दिन डेली क्लोजिंग भी इससे ऊपर हमें देखने को मिली, वहाँ से थोड़ा सा मूवमेंट भी था। हमने एक एरिया था हमने आपको फिफ्टीन ऑफ दिसंबर को वीडियो शेयर किया था, जिसमें वन पॉइंट सेवन वाले लेवल पर आपके आपने एंट्री लेकर वन पॉइंट नाइन वाले एरिया पर सेल आउट किया था। तो ओवरऑल वहाँ से भी आपने क्विक प्रॉफिट अर्न किया था। अभी करेंटली अगर बात करें तो वन पॉइंट फोर फाइव पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। इस लेवल पर आप एंट्री ले सकते हैं। एंट्री आपको सेवेंटी परसेंट पार्ट से लेनी है। जो भी आप अमाउंट लगाना चाहते हैं उसके सेवेंटी परसेंट पार्ट से one point four five four five पर एंट्री लेनी है। और अगर वापस से ये वन पॉइंट थ्री फाइव वाले लेवल को ट्राई करता है तो सेकंड एंट्री आपको थर्टी परसेंट पार्ट से लेनी है वन पॉइंट थ्री फाइव पर। ये दो पार्ट आप में दो पार्ट में आपको एंट्री लेनी है, वन पॉइंट फोर फाइव और one point three five. Targets की बात करें तो क्विक प्रॉफिट जो अर्न करना चाहते हैं उनके लिए वन पॉइंट सेवन वाला लेवल जो है वो फर्स्ट टारगेट रहेगा, जहां पर आपको sixty percent part sell out करना। Second one point eight U S D T वाला जहां पर forty percent part sell out करना है। शॉर्ट टर्म में भी आप almost one point eight U S D T वाला एरिया ही टारगेट रखें, थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हैं अगर कुछ आपको देखने को मिलता है कि अच्छा मूवमेंट है, अच्छी खासी कैंडल देखने को मिल रही है, तो वन पॉइंट नाइन वाला एरिया आप शॉर्ट टर्म में टारगेट बढ़ा सकते हैं। जो भी एरियाज मैं आपको बता रहा हूँ, बाय तो अभी आप करेंटली कर लेंगे, सेल लिमिट आपको लगा देनी है। जो भी सेल एरियाज बता रहा हूँ उनके लिए आपको सेल लिमिट लगा देनी है। लॉन्ग टर्म में अभी बाय नहीं करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। बाकी जो नए इन्वेस्टर है वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें ताकि आप क्रिप्टो लॉसेस से बच पाएँ, ओवर ट्रेडिंग मैनेज कर पाएँ, टेक्निकल चीज़ें सीखने को मिले, सिग्नल आपको वहाँ पर शेयर किए जाएंगे और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो जो इंटरेस्टेड है वो इंस्टा पर डी एम करके ज्वाइन करें। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें। डिस्क्रिप्शन में सोशल मीडिया अकाउंट के लिंक है, उनको भी आप फॉलो कर लें। Thank you.